नाश्ते में या खाने में जब हम कभी स्टफ्ड पराठे बनाते हैं और दही के साथ उसको सर्व करते हैं या चटनी केचप के साथ सर्व करते हैं, सबको बहुत पसंद आते हैं। चाहे बच्चे हैं या बड़े हैं, सबके लिए एक बहुत अच्छा मील तैयार हो जाता है। अब वैसे भी सर्दियाँ आती हैं तो पराठों का सीज़न आ जाता है, जैसे लगता है कि सारी सब्जियाँ अवेलेबल है, जब चाहे आप उन चीज़ों का, उन सब्जियों का पराठा बना सकते हैं। तो आज मैं आपके लाई हूँ उन्हीं में से एक पराठा जिसे हम घर की बनी हुई दही के साथ सर्व कर रहे हैं। और घर का दही कैसे जमाते हैं बहुत ही बढ़िया, वो मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ पिछले वीडियोज़ में। तो आज हम बना रहे हैं पत्ता गोभी का पराठा। तो पत्ता गोभी का पराठा कैसे बनाएँ ताकि पूरे पराठे में अच्छे से स्टफिंग हो, पराठे फटेंगे भी नहीं, टेस्टी भी बनेंगे और लंबे समय तक नरम भी रहेंगे। अगर आप उनको टिफ़िन में पैक कर रहे हैं तो भी बहुत ही सॉफ्ट रहेंगे। तो इसके लिए मैंने पत्ता गोभी का एक पूरा फूल ले लिया है। अब हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। आप इसको पहले अच्छे से वॉश कर लें। अगर इस पर थोड़ी गंदगी लगी है तो आप उसको वॉश कर लें, पहले कपड़े से पोंछ लें और इस तरह से आप कद्दूकस कर लें। कद्दूकस करने के बाद इसको निचोड़ लेना है। एक्स्ट्रा पानी इसमें से निकलेगा वो आप निचोड़ लें और उसके बाद इसमें इस मसालों को डालेंगे। तो स्वाद अनुसार लाल मिर्ची, हल्दी, नमक हम डालेंगे। मैं अजवाइन इसमें डाल रही हूँ ताकि बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा और डाइजेशन के लिए भी अच्छा रहता है। और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। आप चाहें तो उसमें गरम मसाला डालें, जीरा वन मसाला या चाट मसाला, कुछ एक्स्ट्रा फ्लेवर इसमें देने के लिए। तो बस वही मसाले मैं इसमें डाल रही हूँ और साथ में हरा धनिया हम ऐड कर देंगे खूब सारा। तो सब्जियाँ बहुत अच्छी तरह से हम भरेंगे पराठों में। तो वही उसमें से एक पराठा मैं ला रही हूँ आज, पत्ता गोभी का पराठा। तो देखिए मैंने पत्ता गोभी को पहले निचोड़ लिया था। निचोड़ने के बाद पानी निकलता है वो निकाल लेंगे और उसके बाद इसमें मैंने मसाले और सब्जियाँ डाली हैं। हरा धनिया, आप हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें लाल मिर्ची अच्छी अमाउंट में डाली है, इसलिए मैंने हरी मिर्ची का उपयोग नहीं किया है। आप चाहें तो हरी मिर्ची बारीक कटी भी डाल सकते हैं। अब इस तरह से रोटी का जो सिंपल नॉर्मल आटा होता है वही आटा लगाया है और इस तरह से हम लोई को बेल लेंगे छोटी रोटी में। और जो मसाला आप देख रहे हैं किस तरह से मैंने स्टफिंग किया है, अब इसी तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे। अब मैं आपको एक तरीका बताऊंगी लोई को किस तरह से आप बेलेंगे ताकि बहुत ही बढ़िया तरीके से स्टफिंग जो है पूरे पराठे में अंदर से फैल जाएगी और पराठा फटेगा भी नहीं। तो देखिए इस तरह से मैंने सील पैक कर दिया बढ़िया से पराठे को। अब इसको पहले आटे में से डस्ट कर लेंगे इस लोई को जिसमें हमने मसाला भरा है। अब इस तरह से दबाएंगे। देखिए मैं किस तरह से लोई को दबा रही हूँ। अब हल्का सा दबाने के बाद इसको मैं हाथ में लूँगी और इस तरह से इसको हम किनारे से हल्के हल्के हाथों से, ज़्यादा प्रेशर नहीं देंगे, हल्के हल्के हाथों से इस तरह से घुमाते हुए थोड़ी देर के लिए आप दबाएं ताकि मसाला पूरे अंदर पराठे में अच्छे से फैल जाएगा। और जब आप इसको बेलेंगे ना, बढ़िया से बेल जाएगा, फटेगा भी नहीं, ना ही आपको सेकते वक्त दिक्कत आएगी, ना बेलते वक्त दिक्कत आएगी। तो इस तरह से पराठे बेल लेंगे। आप चाहें तो दो तीन पराठे एक साथ बेल के रख लें और फिर इनको सेक लें। तो जैसे हम नॉर्मल पराठा सेकते हैं उसी तरह से देसी घी लगा लो, तेल लगा लो, आप चाहें तो बटर भी लगा के इसको सेक सकते हैं।
तो देसी घी या तेल लगा के दोनों तरफ से अच्छे से सिकाई करेंगे पराठे की। मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको सेकना है ताकि अच्छे से अंदर पत्ता गोभी पक जाए, क्योंकि हमने कच्चा डाला है तो इस हिसाब से अंदर से हमें पकाना भी ज़रूरी है। तो बहुत ज़्यादा तेज़ फ्लेम पे हमें इसको नहीं सेकना है, लो टू मीडियम फ्लेम पे हम पराठे को सेकेंगे। और ऐसे करके हम सारे पराठे बना के तैयार करेंगे। आपको जब भी इसको यूज़ करना है, टिफ़िन में पैक करें तो भी बहुत ही बढ़िया रहेगा। आप नाश्ते में खा रहे हैं या लंच में आप इसको सर्व कर रहे हैं तो भी बहुत ही बढ़िया है। तो इस तरह से बढ़िया से सॉफ्ट से पराठे, बाहर से थोड़े से क्रिस्पी, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट, स्टफिंग पूरी तरह से भरपूर है पराठे में। और इस तरह से मैंने पराठे बना के तैयार कर लिए हैं। तो आप इनको कैसरोल में अच्छे से रखें ताकि नरम भी रहेंगे, टिफ़िन में पैक करें तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इसको केचप के साथ, और बच्चों को तो केचप बहुत पसंद आता है, ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बटर के साथ भी सर्व कर सकते हैं, दही तो है ही। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा।